बैटरी रिक्शा की सवारी आपने खूब की होगी, लेकिन जिस रिक्शे में आज हम सवार हैं उसकी कहानी जरा अलग है। हजारीबाग के रहने वाले रवि, जो पेशे से एक इलेक्ट्रिक रिक्शा चालक हैं, अब टोटो ब्लॉगर के नाम से मशहूर हो चुके हैं। रवि का टोटो केवल सवारियों को उनकी मंजिल तक नहीं पहुंचाता, बल्कि उनकी बातचीत को इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर लाखों लोगों तक भी पहुंचाता है।
पहले मोटो ब्लॉगिंग करना चाह रहे थे, लेकिन टोटो लेनी था, टोटो ब्लॉगिंग करने लगे।
रवि के सोशल मीडिया फॉलोअर्स की संख्या चौंकाने वाली है। इंस्टाग्राम पर 6.5 लाख से ज्यादा, फेसबुक पर 3 लाख से अधिक और यूट्यूब पर 1 लाख से भी ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। उनकी यह अनोखी ब्लॉगिंग यात्रा तब शुरू हुई जब वे आर्थिक तंगी के चलते अपने मोटर ब्लॉगिंग के सपने को छोड़कर एक इलेक्ट्रिक रिक्शा खरीदने पर मजबूर हो गए।
इसी नॉर्मल आइडिया आ गया कि कैमरा लोग बाइक में लगाते हैं, तो वैसे हम भी टोटो में लगा लेते हैं, लगा दिए।
तो अभी कैसा चल रहा है, लोग कितना पसंद कर रहे हैं वीडियोस को, कितना प्यार दे रहे हैं,
हाँ, जब से डाल रहे हैं तब से अच्छा खासा सब कोई पसंद कर रहे हैं और लोग मतलब ज़्यादा इंटरेक्ट करें मेरे वीडियो से।
कितने फॉलोअर्स हो चुके हैं अभी तक सारे प्लेटफॉर्म मिला के?
सारे प्लेटफॉर्म में अलग अलग है, जैसे इंस्टा में 6.5 लाख है और फेसबुक में 3,80,000 और यूट्यूब में 1,10,000 से ऊपर है।
1,10,000 रुपये। अब तो मोनेटाइज हो गया होगा चैनल, पैसे भी आने शुरू हो गए होंगे।
हाँ, सभी में पैसे आने लगे।
सभी शुरू हो गया।
हाँ,
तो फोटो में ज़्यादा कमाई है कि ब्लॉगिंग में ज़्यादा कमाई है?
ब्लॉगिंग में सबसे ज़्यादा कमाई है।
ज़्यादा ब्लॉगिंग में कमाई है।
हाँ।
2 साल से टोटो चलाते चलाते रवि को एहसास हुआ कि ब्लॉगिंग का मतलब सिर्फ बाइक पर घूमना नहीं है, बल्कि यह कहीं भी और किसी भी माध्यम से की जा सकती है। यही सोच लेकर उन्होंने अपने टोटो में ब्लॉगिंग की शुरुआत की और पिछले 1 साल में उनकी यह साधारण सी पहल एक बड़े इन्फ्लुएंसर में बदल गई। आज रवि की टोटो ब्लॉगिंग ने उन्हें एक पहचान दिलाई है, जिसके माध्यम से वे हर महीने 50 से 60 हजार रुपए कमा रहे हैं। उनकी सवारियों के साथ की गई बातचीत को लोग खूब पसंद करते हैं और शहर के लोग उन्हें जानने लगे हैं। इतना ही नहीं, कई कंपनियां भी प्रमोशन वीडियो बनाने के लिए रवि से संपर्क कर रही हैं। रवि की यह कहानी हमें दिखाती है कि असली ताकत सपनों को देखने में नहीं, बल्कि उन्हें जीने के नए तरीके खोजने में है। रवि ने अपने टोटो को ही अपना मंच बना लिया और यह साबित कर दिया कि जुनून और मेहनत से कुछ भी संभव है। local18 के लिए हजारीबाग से रूपांशी चौधरी की रिपोर्ट।